हेलो, कैसे हैं आप सभी विद्यार्थी, जल्दी से बताओ। चलिए तो सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाइए, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और लेक्चर नंबर हम कवर करने वाले हैं आज 180 और आप सभी का स्वागत है इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस चीज़ की, और काफ़ी इंटरेस्टिंग हमेशा की तरह रहता है, आपको मैंने पहले भी बताया था और काफ़ी मज़ा आपको इसमें आने वाला है। चलिए तो मेरे साथ मेरे फाउंडेशन बैच में आपको जुड़ना है, Unacademy पर मेरे फाउंडेशन बैच में आप जुड़ेंगे। Unacademy लर्नर ऐप पर आपको जाना है, एसएससी एग्जाम में गेट सब्सक्रिप्शन पर आपको जाना है, 24 महीने का बैच लेना है और Sahil ten as a code लगा देना है। अब जैसे ही आप Sahil ten as a code लगाओगे, आपको क्या करना है, अप्लाई करके डिस्काउंट आपको मिल जाएगा Unacademy लर्नर ऐप पर। ठीक है, क्रेडिट पॉइंट को आप रिडीम कर लीजिए, जिससे कि आपको और ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे मेरे साथ में जुड़कर Sahil ten as a code लगाकर। ठीक है मेरे दोस्तों, सिंपल इंटरेस्ट का टेस्ट नंबर आठ हम कवर कर रहे हैं आज, और साढ़े छः बजे होगा, शाम को आठ आठ बजे मॉक टेस्ट होगा। सोलह हज़ार आठ सौ सत्तर में एक मेज को बेचकर एक दुकानदार को इतने रुपए की हानि होती है, तो हानि का परसेंटेज बताइए। यहाँ आपको बोला गया है कि इतने की हानि होती है, मैं समझ गया, लेकिन ये जो मूल्य है ये बेचकर बोला गया है, यानी कि विक्रय मूल्य है ये। तो क्रय मूल्य क्या होगा, सोलह हजार आठ सौ सत्तर एक हजार अस्सी घटाने पर ही क्रय मूल्य निकल कर आएगा, या जोड़ने पर, जोड़ने पर। अब यही सबसे बड़ी बात होती है कि एक स्टूडेंट किस तरह से सोच सकता है। सर जोड़ेंगे क्यों, ऐड क्यों करेंगे सर? ऐड करने के पीछे रीजन यही है कि यहां पर हानि हो रही है, यानी कि सीपी आपका होगा वो सेलिंग प्राइस से ज्यादा होगा, यानी कि जीरो आठ और पांच, आठ और सात पंद्रह, नौ सात सत्रह नौ सौ पचास, यानी कि सत्रह नौ सौ पचास का भाग दोगे तो लगभग आ रहा है आपका अठारह, और अठारह हजार का भाग दोगे तो छह परसेंट के लगभग बात बनेगी। लेकिन फिर से वही अप्रोक्सीमेट, फिर से वही अप्रोक्सीमेट वैल्यू वाला चक्कर पड़ रहा है ना। हाँ, तो यहां हम देखते हैं कि सर अगर ये एक हजार अस्सी है और ये अठारह हजार होता तो आपका राइट आंसर फिक्स छह परसेंट आता, लेकिन एक्चुअल में ये कम है, यानी कि थोड़ा सा बड़ा आएगा। लड़ाई ये नहीं है कि छह परसेंट आंसर है, लड़ाई ये है कि छह पॉइंट एक आंसर है या छह पॉइंट दो। तो I think थोड़ा सा बड़ा यानी कि छह पॉइंट एक आपका राइट आंसर हो सकता है। ठीक है, हाँ, अब इसके पीछे भी अंदाज मैं लगाऊंगा, एक बार मैं डिवाइड करके भी मैं भी एक क्लैरिफिकेशन लूंगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हम डिवाइड नहीं कर पाएंगे, डिवाइड हम क्या कोई नहीं कर पाएगा। सत्रह नौ सौ पचास का डिवाइड करेंगे तो छः छः पॉइंट जीरो एक के करीब आ रहा है यार, इंटू हंड्रेड छः पॉइंट जीरो ही आ रहा है, यानी कि आंसर छः परसेंट ही देना चाहिए।
है ना। देखो एक बार और देखो, एक हजार अस्सी बटे सत्रह नौ सौ पचास, बिल्कुल अप्रोक्सीमेटली भी ले रहे हो ना तो छह परसेंट ही आंसर देना पड़ेगा इसका आप। हाँ, इसका आंसर आपको छह परसेंट ही देना पड़ेगा, बिल्कुल हल्का सा ज्यादा है। हम्म, तो आंसर इसका छह परसेंट ही होगा भाई। ये क्लैरिफिकेशन मैंने आपको दे दिया यहाँ से। ओके, नेक्स्ट करते हैं। हाँ, टाइम क्यों देंगे। एक समकोण त्रिभुज एबीसी में बी पर समकोण है और ए बराबर आपका चार बटे तीन है, तो ये तीन चार पांच हो जाएगा। एसी आपका पांच बराबर पच्चीस है तो एक बराबर पांच, तो बीसी कितना आ जाएगा बीस। नेक्स्ट, एक षटभुज दे रखा है, उसमें प्रत्येक पांच कोणों का माप दे रखा है, यानी कि एक कोण आपका 116 है, शेष कोण कितना होगा। तो षटभुज के आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, two n minus four into ninety degree. छह दूनी बारह में से चार गया तो आठ नाम बहत्तर, सात सौ बीस, जिसमें से आपके पांच कोण दे दिए जो हो रहा है छह सौ अस्सी, तो कितना हो रहा है चालीस, ओ सॉरी पांच सौ अस्सी, तो एक सौ चालीस डिग्री आपका राइट आंसर हो गया। Next, three x square plus k x plus k बराबर जीरो का कोई समाधान नहीं है, देयर इज नो सॉल्यूशन। तो के का मान किस प्रकार चलेगा? अगर कोई सॉल्यूशन नहीं है तो हम क्या बोलते हैं सर, आपका d जो है वो लेस देन जीरो है, है ना भाई। अगर वास्तविक मान होते तो बात अलग होती, अगर कोई सॉल्यूशन नहीं है तो d is less than zero बनता है, जो कि b square minus four a c is less than zero. B की वैल्यू हो गई k square minus four, a की वैल्यू तीन, सी की value k less than zero, k square less than twelve k, k is less than twelve. तो k जो होगा वो क्या होगा सर, k लेस देन ट्वेल्व होने वाला। अब यहां से आंसर ऐसे मत दे देना आप, बस यही तो गड़बड़ हो जाती है। हम क्या करेंगे सर, हम चेक करेंगे k की वैल्यू, हम चेक करेंगे कि k square minus twelve k क्या लेस देन जीरो आ रहा है क्या। तो पहली चीज k जो होना चाहिए वो बारह से छोटा होना चाहिए, तो ग्यारह रखने पर आ रहा है, हाँ आ रहा है भाई। दस रखने पर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। अच्छा सर, माइनस एक रखने पर नहीं आ रहा, यानी कि यहां सिंपल सी बात है, ये भी निश्चित देख लें आप कि के जीरो से बड़ा होगा और बारह से छोटा होगा, यही आपका राइट आंसर होगा। तो प्लीज एक बार जरूर चेक करें इन चीजों को, सारी की सारी चीजों को, तभी आप चीजों को क्लियर कर पाएंगे और आपके लिए ये सारी चीजें बहुत बढ़िया रहने वाली हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं चीजों को।
आइए, तो पहला प्रश्न आपके सामने है, क्या बोला जा रहा है देखिए, 273965 में तीन के स्थानीय मान और अंकित मान का अंतर। तो स्थानीय मान क्या होगा, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। तो स्थानीय मान हो जाएगा आपका तीन हजार और इसका अंकीय मान हो जाएगा तीन, यानी कि जो डिफरेंस आ रहा है two nine nine seven. Next, देखिए कितना प्यारा प्रश्न है, जरा दिमाग लगा लो यहाँ पर। जैसे कि यहाँ दिख रहा है ए स्क्वायर, फिर बी स्क्वायर, अब साफ साफ पता चल रहा है कि होल स्क्वायर वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। माइनस का टू ए इधर आ जाएगा, क्यों? क्योंकि प्लस में है। माइनस का टू बी है तो इधर आएगा तो प्लस का टू बी हो जाएगा, माइनस में है तो इधर टू सी हो जाएगा। अब यहाँ हम कहते हैं कि तीन है ना, तो प्लस एक प्लस एक प्लस एक बराबर शून्य। तो ये कितना हो गया, ए माइनस वन का whole square, B plus one का होल स्क्वायर और सी प्लस वन का होल स्क्वायर बराबर शून्य। ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू माइनस का वन, सी की वैल्यू माइनस का वन, वहां पुट कर दो, क्योंकि ये जीरो के बराबर रखते हो ना इंडिविजुअली, तब इनकी वैल्यू आ जाती है। तो यहाँ ए की वैल्यू रखोगे तो टू ए हो रहा है, माइनस रखोगे तो प्लस का थ्री माइनस का फोर, यानी कि two plus three minus four one will be your right answer and option number D you can choose. Next, आराम से इस क्वेश्चन को पढ़ना फिर करना, बिना पढ़े करोगे तो गलत भी होने के चांस बन जाते हैं हमेशा।
देखिएगा, प्रमोद 12 घंटे में दीवार पर लाल रंग कर सकता है, ब्रजेन 16 घंटे में उस पूरी दीवार को सफेदी कर सकता है। तो प्रमोद 12 घंटे में लाल रंग और ब्रजेन 16 घंटे में सफेद रंग। ठीक है, मैं समझ रहा हूं। यहां पर आपके सामने बोला गया है यदि प्रमोद और ब्रजेन शुरू करते हैं और दीवार सिर्फ सीमेंट हो, मतलब अभी कुछ रंग नहीं है उसके ऊपर, तो एक के बाद एक, एक एक घंटे के लिए कार्य करते हुए जब तक दीवार पूरी तरह से लाल नहीं हो जाती पूरी तरह से, तो पूरी दीवार को लाल लगने में कितना समय लगेगा। तो मैंने कहा भाई देखो, ये मैंने 48 मान लिया, तो 12 चौके 48 और 16 तिया 48। अपन को दीवार को लाल रंगना है, यानी कि ये जो सफेद है ये नेगेटिव होगा। क्यों भाई, जिस कलर में करना है वो एक पॉजिटिव थिंकिंग है हमारे लिए। सो बेसिकली हम यहाँ देख रहे हैं एक यूनिट हुआ हो रहा है केवल कितने घंटे में, 2 घंटे में। क्यों, एक घंटे रेड होगा फिर एक घंटे आपका व्हाइट हो जाएगा, तो आपका कुल मिलाकर एक यूनिट रंग हो रहा है, रेड, रेड वाला 2 घंटे लग रहे हैं, मतलब एक यूनिट रंग 2 घंटे में हो रहा है। इसी तरह से आपको 48 यूनिट करना है तो it will take 96 and hour, है ना, 96 आवर वो लेगा, तब जाके वो दीवार पूरी तरह से लाल हो पाएगी, है ना डियर। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन करिए। ये हम पहले भी कर चुके हैं लेकिन अलग टाइप है शायद। <clears throat> बताइए भाई, आसान है, डायरेक्टली करना है इसको, बस ध्यान रख इस बात का रखना।
सत्ताईस, तीन का जो क्यूब आ रहा है वो कितना निकल कर आ रहा है, यहां ध्यान रखें जीरो सत्ताईस। दो का क्यूब जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, पॉइंट जीरो जीरो आठ अपॉन पॉइंट वन का स्क्वायर यानी कि पॉइंट जीरो वन। आठ और सात पैंतीस हो, सत्ताईस और आठ पैंतीस हो गया, जीरो पैंतीस अपॉन जीरो पॉइंट जीरो वन। तो आंसर जो कितना आ रहा है भाई, सात बटे दो आ रहा है, सी। अच्छा, पिछले वाले में शायद आंसर में थोड़ा मिस्टेक हो सकता है, मैं एक बार चेक कर लेता हूं। हाँ, ये बात आप बिल्कुल सही कह रहे हो कि ये तो वो वाले कंसेप्ट में लगेगा ना भाई। हाँ, ये तो मंकी वाला कंसेप्ट लग जाएगा ना कि चार पहले ही घटा दो, यानी कि पहले आपको केवल और केवल चौवालीस यूनिट आपको चलाना है पेयर के तौर पे, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि दो घंटे में केवल और केवल पहले चौवालीस यूनिट कितना हो जाएगा, रेड हो जाएगा। अब क्या कह सकते हैं, दो घंटे में कितना हो रहा है, दो घंटे में एक यूनिट आपका कितना हो रहा है, रेड हो रहा है, ठीक है, ठीक है, दो घंटे में। अब चौवालीस करने के लिए 48 आवर तो यहां लग गए, सॉरी 88 आवर। अब ठीक है, ये ठीक रहेगा, है ना, चौवालीस, क्योंकि ये उस तरह का कॉन्सेप्ट है ना इसलिए। लेकिन अब एक में ये आ जाएगा जो कि चार यूनिट एक घंटे में ही रंग देगा लाल, तो 89 आंसर आएगा इसका, ना कि 96। सही बात है, हम्म, मंकी वाला लगेगा ना भाई। हम्म, इस क्वेश्चन का कर लिया, सेवन बाई टू आंसर आया। अगला क्वेश्चन करिए। अब मैं थोड़ी बहुत डीआई भी डालने लग गया हूं जैसा कि पेपर में आते हैं। चलिए, चार शहर दे रखे हैं सर, कुल कितना प्रतिशत निरक्षर लोगों का कुल कितना प्रतिशत है? निरक्षर, साक्षर नहीं, निरक्षर, सभी चार शहरों में, शहरों में, ठीक है। हाँ, अब ये बात सुनना, मेरी बात है ना, नहीं ये डीआई हो चुकी है क्या भाई? एक बच्चा कह रहा है भाई टाइप अलग हो सकता है ना, एक पेपर में एक क्वेश्चन डाला, दूसरे पेपर में दूसरा क्वेश्चन है, है ना। अभी मजा आएगा तब दिमाग चलेगा तब, अभी तो देखो आंसर करो बस, क्योंकि जरूरी यही है पहले। तो हम ये कहेंगे सर इलिटरेट अगर हम बात करते हैं तो तीन सौ चालीस है टोटल इलिटरेट, मैंने ये बात आपसे कही कि भाई साहब अगर हमें देखना है निरक्षर लोगों का, सेम क्वेश्चन हो चुका है क्या? शायद हो चुका हो, पता नहीं, देख लेते हैं। और ये पॉपुलेशन हो गई टोटल 90 आपके इलिटरेट हैं तो 30 आपके लिटरेट हो गए, जो कि दिख भी रहा है। ये आपका टू बाई थ्री है, लेकिन उससे कोई खासा फर्क नहीं पड़ता, उससे बस इतना देखना है कि लिटरेट कितने हैं, दो बराबर दो सौ तो तीन बराबर तीन सौ, तो यहाँ तीन सौ आ जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा सर? 340 टोटल 770 का, यही आ रहा है ना। तो लगभग कितना हो गया आ, टोटल 770 का लगभग चौवालीस पॉइंट कुछ आ रहा है। अब यहाँ भी क्लोज है भाई मामला, चौवालीस पॉइंट दो आंसर आएगा। ये हो चुका है शायद पहले। हम्म नेक्स्ट करिए, आराम से करना भाई। कैसे करोगे जरा देखिएगा। 12, 18, 20, 25 से पूरी तरह विभाजित होने वाली पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है? तो देखिए सर 12, 18, 20, 25 से पूरी तरह डिविजिबल होने वाली पांच अंकों की, तो सबसे पहले आपको लेना होगा एलसीएम। एलसीएम के तौर पर हम बात अगर करते हैं तो यहां आप देखिए 12, 18, 20 और 25, दो से अगर आप भाग दोगे तो 6 आ रहा है, ये आ रहा है 9, ये आ रहा है 10, ये आ रहा है 25। दो से आप दे दीजिए 3, 9, 5 और 25। तीन आएगा, तीन आएगा, पांच आएगा, पांच आएगा, तो पचम पच्चीस, दूनी पचास, दूनी सौ, नौ सौ, यानी कि नाइन हंड्रेड आ रहा है। लेकिन नाइन हंड्रेड केवल आंसर थोड़ी ना है, इंटू के। अब पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या निकालनी है, यानी कि ये आपको दस हजार के पास देखना है। सही बोल रहा हूं ना? दस हजार से प्लस देखना है, दो दो चार पांच, दस हजार से प्लस आप बताइए। तो नौ सौ का कौन सा मल्टीपल होगा? भाग दे लीजिए इसमें, दो जीरो से दो जीरो, सौ बटे नौ, सौ बटे नौ करोगे तो लगभग कितना आ जाएगा, ग्यारह, बारहवां मल्टीपल ले लो, क्योंकि ग्यारह वाला तो अंदर होगा, बारह वाला बाहर होगा। तो बारह नंबर एक सौ आठ, दस हजार आठ सौ, आंसर होगा दस हजार आठ सौ, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है my dear? मजा आ रहा है क्वेश्चन करने में? ऐसे क्वेश्चन पेपर में आते हैं, आप भी जानते हैं, ठीक है। तो इस तरह से करना है। अगला क्वेश्चन और भी खूबसूरत है, करके बताओ।
देखिए सर, 75 और 405 के बीच तीन अंकों की पूर्ण संख्या है, तीन अंकों की निकालनी है, यानी कि 100 से शुरुआत करता हूं, 405 तक जाता हूं, अंतिम संख्या माइनस प्रारंभिक संख्या यानी कि 305 प्लस 1 306, प्लस 1 तो करना ही होता है, और यहां दोनों इंक्लूड हैं। ओके, चलिए अब क्या आंसर होगा? 305 306 होगा क्या? नहीं, 305 होगा। क्यों? मैंने जैसा कि बोला कि यहां दोनों इंक्लूड हैं, तो इस 100 तो इंक्लूड चलेगा क्योंकि वो तो ऑलरेडी बीच में ही आ रहा है, लेकिन 405 इंक्लूड नहीं चलेगा, इसलिए इसको घटा दिया एक। ठीक है, तो आंसर इसका कितना होगा? 305 होगा। ठीक है, चलिए, एक रेलगाड़ी 550 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 36 सेकंड में पार करती है। यदि 70 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही थी तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी थी ये बताइए। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि 550 मीटर लंबी ट्रेन प्लेटफॉर्म को भी पार कर रही है जहां पर उसकी 36 सेकंड का समय ले रहा है, है ना। यदि 70 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही थी तो रेलगाड़ी की लंबाई बता दो। रेलगाड़ी की लंबाई ठीक है लगा देंगे और क्या। 70 किलोमीटर प्रति घंटा पांच बटे अठारह से गुणा कर दिया, अठारह दूनी छत्तीस आ गया, 700। तो रेलगाड़ी की लंबाई 700 में से 550 घटा दो, 150। सी। नेक्स्ट करिए, तसल्ली से करिए लेकिन।
देखिए, किसी समचतुर्भुज की एक भुजा की लंबाई 17 सेंटीमीटर है, इसका एक विकर्ण 16 सेंटीमीटर है, तो दूसरा विकर्ण कितना होगा? अब आप जानते हो ना इस बात को, अगर बात समचतुर्भुज की हो तो यहां हम ये कह सकते हैं कि भाई एक विकर्ण और दूसरा विकर्ण दोनों एक दूसरे को काटते हैं सर, काट रहे हैं। ये भुजा की लंबाई 17 है, एक विकर्ण 16 है, तो आधा 8 हो जाएगा, तो 8 17 तो 90 डिग्री के सामने होता है ना, क्योंकि विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री पर, तो ये 15 हो गया, तो दूसरा विकर्ण अपने आप 30 हो जाएगा, मतलब 15 और 15 ए, ठीक है ना, 15 और 15 लिख दो इसको, क्योंकि डबल होता है, आधा आधा समद्विभाजित हो जाता है ना विकर्ण भी, इसलिए। रू अरे डायरेक्ट करो ना, रूट वूट क्या लगा रहे हो। हाँ, अगर फॉर्मूला रिवाइज करना है तो आप रख सकते हो, क्या होता है formula, D one square plus D two square बराबर 4 टाइम्स ऑफ ए स्क्वायर। तो ए कितना है यहाँ पर, ए अपना साइड है, लेकिन इसमें बहुत टाइम लग जाता है। नेक्स्ट, चलिए भाई, पाइप ए किसी खाली टंकी को 4 घंटे में भरता है, पाइप बी के साथ मिलकर 3 घंटे लगते हैं। 12 आ रहा है, 3 4। ए को 1 घंटे चलने के पश्चात बी को भी खोल दिया जाता है। ए को 1 घंटे चलाया, फिर बी को भी खोल दिया, यानी कि चलने के पश्चात 9 बचेगा, बी को भी खोल दिया जाता है, तो टंकी कुल समय कितना लगेगा, तो नौ बटे चार, क्योंकि नौ बटे सात, सात ही आएगा ना, नहीं नहीं 4 आएगा, दोनों पहले से ही दोनों है, ठीक है। तो 3 घंटे तो ये रहे, 4 दूनी 8, 5 घंटे एक बटे चार, यानी कि 60 से गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 15 मिनट, 5 घंटे 15 मिनट। अरे वाह, तो टंकी को भरने में कुल कितना समय लगेगा?
अच्छा तीन घंटे में भर देता है ना, एक घंटे के लिए खोला, अच्छा यहाँ एक घंटा आ रहा है, ठीक है ठीक, तो एक घंटे तो वो आ गए, तीन यूनिट टंकी भर गई, बची हुई नौ बटे चार यानी कि दो घंटे पंद्रह मिनट, यानी कि तीन घंटे पंद्रह मिनट आंसर आ जाएगा। वो मैंने तीन वो यू एफिशिएंसी ले लिया, एफिशिएंसी थोड़ी टाइम लेना है, तो वो एक घंटे के लिए खोला गया ना बस, तो आ जाएगा तीन घंटे पंद्रह minute. C sir target the math कहाँ चला गया सर? क्यों कहाँ चला गया? ग्यारह बजे क्लास होती है, तुम्हें तो ऐसा लगता है कोई टाइम ट्रेवल करके आ रहे हो हैं कि पता ही नहीं चला बेचारा कहाँ आ गया ये। यही तो है नॉन रेगुलर स्टूडेंट की कहानी, फिर सिलेक्शन नहीं होता, फिर दूसरे को भी दोष देते हैं, दूसरे को ही देते हैं, खुद को तो नहीं देते, खुद तो सही है हमेशा। चलिए सत्ताईस की पावर कितना बचेगा? केवल दस बचेगा, और ये बराबर है तीन की पावर के के, तो तीन की पावर तीन इसको लिख सकता हूं, तो यानी कि कितना हो गया तीन की पावर के और के बराबर हो गया तीस। बी। नेक्स्ट देखिए, घन के किनारों की लंबाइयों का योग एक वर्ग की परिधि के आधे के बराबर है। तो घन के किनारों की लंबाइयों का योग घन की परिधि के आधे के बराबर है। घन के आयतन का संख्यात्मक मान वर्ग के क्षेत्रफल के संख्यात्मक मान के एक बटे छह के बराबर है। तो वर्ग की एक भुजा बता दो, वाह बता देते हैं भाई, वर्ग की भुजा बतानी है ना, तो चार से काटा तीन बार, ए बराबर हो गया बी बटे छह। तो ए की वैल्यू अगर बी बटे छह रखोगे तो ये हो गया बी क्यूब बटे दो सौ सोलह, तो बी स्क्वायर बटे छह, तो बी की वैल्यू हो गई कितनी, छत्तीस। बी आंसर आ गया। नेक्स्ट पुट करना है बस, एक निश्चित दूरी को एक निश्चित चाल से तय किया जाता है, यदि आधी दूरी को दुगने समय में तय किया जाता है तो दोनों चालों का अनुपात बता दो। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि एक निश्चित दूरी को एक निश्चित चाल से तय किया जाता है, ठीक है, आधी दूरी को दुगने समय तय किया जाता है तो चालों का अनुपात बता दो। ले लो अनुपात, खत्म। ये दो इधर आ जाएगा, ये दो चार अनुपात एक, ए आंसर होगा। नेक्स्ट, चलिए सर क्या करेंगे, बोला जा रहा है सर राजा अरुण से तीन गुना बड़ा है, तीन साल पहले अरुण की तुलना में चार गुना बड़ा था। तीन एकम तीन, चार एकम चार, एक बराबर कितना हो जाएगा नौ। तो बोला गया राजा कितने साल का है, सत्ताईस, सत्ताईस साल का राजा है भाई, बहुत अच्छी बात है तो। नेक्स्ट, चलिए सर ए बराबर तीस रख दो, तीस रखते ही क्या हो जाएगा सर, रूट तीन बटे दो यानी कि तीन बटे चार, ये तीस रखोगे तो नब्बे शून्य, ये तीस रखोगे तीस वही तीन बटे चार, यानी कि छह बटे चार तीन बटे दो। नेक्स्ट, किसी भिन्न के अंश हर में हर अंश एवं हर में दो जोड़ा जाता है तो परिणामी भिन्न ये बन जाती है, तो परिणामी भिन्न ये बन जाती है। मूल भिन्न का अंश हर से छह अधिक है, बस यहां काम हो गया। मूल भिन्न का जो अंश है वह हर से छह अधिक है, तो x plus आठ अपॉन x plus दो बराबर तीन बटे पाँच। कितना हो रहा है भाई, पाँच एक्स प्लस चालीस बराबर तीन एक्स प्लस छः, दो एक्स बराबर चौंतीस, एक्स बराबर सत्रह। तो हर का मान बताओ, तो भाई हर का मान हो गया भाई कितना, सही है क्या? हम्म, नहीं नहीं सर सही कैसे, थ्री एक्स प्लस सिक्स, गड़बड़ तो हुई है। किसी अंश के हर में दो जोड़ा जाता है, अंश एवं हर में दो जोड़ा जाता है तो परिणामी भिन्न ये बन जाती है। मूल भिन्न का हर अंश से छह अधिक है, उल्टा कर दिया। मूल भिन्न का हर है ना अंश से छह अधिक है, इसमें अगर दो जोड़ा जा रहा है तो तीन बटे पांच हो जा रहा है, यानी कि पांच एक्स प्लस का दस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, और ये हो रहा है सर तीन एक्स प्लस का चौबीस, एक्स टू एक्स बराबर चौदह, एक्स बराबर सात।
तो हर का मान कितना हो जाएगा? तेरह, सात और छह तेरह। बी आपका राइट आंसर होगा। तो कितने क्वेश्चन सही किए आज आपने ये बताइए मुझे। कल का होमवर्क नोट करिए, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा लगातार। रात को आठ बजे मॉक टेस्ट होता है, देते रहो, लगातार प्रैक्टिस होती रहेगी, अच्छा लगता रहेगा। ठीक है सर, एनटीपीसी सीबीटी वन में सिक्सटी सेवन आ रहे हैं, तो अच्छे मार्क्स है ना शुभम, बुरे थोड़ी हैं, बढ़िया मार्क्स हैं, तैयारी करो। ठीक है, टेस्ट नंबर एट आपके सामने है, है ना, और साढ़े छः बजे होगा Unacademy पर। लिंक मैं कमेंट सेक्शन में और टेलीग्राम दोनों पर डाल दूंगा। ये मेरे साथ आप जुड़ सकते हो, जहां पर साहिल टेन एज ए कोड लगाकर आपको Unacademy पर मेरे साथ कनेक्ट होना है। मेरे फाउंडेशन बैच में एसएससी एग्जाम में जाओगे गेट सब्सक्रिप्शन पर, एसएससी एग्जाम में जाओगे गेट सब्सक्रिप्शन पर जाओगे, चौबीस महीने का बैच लेकर नीचे पूछेगा भाई कोड है क्या, बोले है, लगा दो, फिर साहिल टेन लगाकर अप्लाई कर देना। बस अप्लाई करते ही साहिल टेन कोड लगाकर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा बिना किसी दिक्कत के। और ask a doubt feature, raise hand feature, सब कुछ मिलने वाला है आपको। तो यहाँ पर आप टेलीग्राम पर भी मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much. ठीक है, तीन क्वेश्चन एक बार, एक ही बार मैसेज हो रहा है बस। कौन सा आ गया भाई, तीन क्वेश्चन एक बार बता तो दिया, मंकी कंसेप्ट है ना भाई यार, इसका आंसर 89 होगा, बता दिया है, है ना। सर group d का कोई न्यूज नहीं है। अभिरंजन, मैं तुम समझते तो हो नहीं हो, तुम्हें मतलब क्या है, चलो भाई कैंपेन चलाओ, चलो चलो। अरे भाई वो एक पहला वाला केस अटका पड़ा है, उसके बाद ये डेट आएंगी कोर्ट में, तुम भी समझते नहीं हो। अब तुम सोचो कि भाई बोल देंगे तो सब कुछ हो जाएगा, ऐसे थोड़ी ना होता है यार। कितने ट्विटर कैंपेन किस तरह से चलते हैं आपको पता नहीं है क्या? वो जब होना आएगी ना डेट तब अपने आप ही आ जाएगी, अभी सितंबर में, अक्टूबर में जब भी, भी आएगी, उसमें मतलब वही है, अपने पास अपने हाथ में क्या है, मेरे हाथ में पढ़ाना है केवल, हल्ला मचाने से कुछ भी नहीं होता। और तुम आके यहाँ पर बस चालू हो जाते हो, जबकि टीचर तो पढ़ाने के लिए बनाए बनाए, टीचर ये थोड़ी कर और कुछ करने के लिए थोड़ी बनाए। चलिए अच्छा, अच्छा हम, हमारे साथ से रुक रही होगी डेट है ना, और हम दे नहीं रहे होंगे, कमाल की बात है यार। वो ये कह रहे हैं वहां पे कि डेट इस वजह से नहीं आ रही, बताओ ये कह रहे हैं क्या वो, कैसी बातें कर रहे हो, मतलब ये कौन कह देता है तुमसे? उन्होंने बोला कि यार एक आध कम रह रहे हैं यूट्यूबर्स, कोई कुछ नहीं बोलता, बस तुम्हारी मन की बहम है ये सब, आनी होगी जिस दिन आ जाएगी बस।
अरे रोहित बता तो दिया 89 आंसर आएगा उसका, उसमें क्या इशू है? तुम भी रीड केयरफुली, ये फिर बार बार एक ही कमेंट कर रहे हो, जबकि बता दिया है कि 89 आंसर आएगा। Unacademy फ्री क्लास चलती है ना भाई, ये साढ़े छह बजे टेस्ट, रात को आठ बजे मॉक टेस्ट चलता है, वो फ्री होता है, ठीक है। तो take care, bye bye, love you all.